खबर है, झारखंड की निगाहें लॉकडाउन फाइव पर, अगर हालात बिगड़े तो बढ़ सकती है सख्ती। जी हाँ, खबर आ रही है, झारखंड में प्रवासी मजदूरों की बड़ी संख्या में वापस लौटने की समस्या और उन पर मिलने वाले संक्रमण लगातार मुसीबत खड़े कर रही हैं। झारखंड में जो भी मजदूर मिल रहे हैं उनमें अधिसंख्य प्रवासी हैं। जून माह में संक्रमित लोगों की संख्या बढ़ने की उम्मीद है। ऐसे में लॉकडाउन को लेकर सोच समझकर सरकार निर्णय लेगी। लॉकडाउन पर राज्य सरकार केंद्र के निर्णय के साथ चलेगी। केंद्रीय कैबिनेट सचिव राजीव गौबा को राज्य की ओर से यही फीडबैक मिला है। गौबा राज्य के मुख्य सचिव सुखदेव सिंह, आपदा प्रबंधन सचिव अमिताभ कौशल, स्वास्थ्य सचिव डॉक्टर नितिन मदन कुलकर्णी और अन्य अधिकारियों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से फीडबैक ले रहे थे। खबर है, cm hemant soren ने कहा, केंद्र और राज्य से सहयोग नहीं मिल रहा। खबर आ रही दोस्तों, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि प्रवासी श्रमिकों की घर वापसी में केंद्र और कई राज्यों में कई राज्यों से अपेक्षित सहयोग नहीं मिल रहा है। तेलंगाना, असम, गुजरात, महाराष्ट्र, दिल्ली और हरियाणा से वापसी में झारखंड के श्रमिकों को काफ़ी मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है। मुख्यमंत्री ने ये बातें एक साक्षात्कार में कही। मुख्यमंत्री ने कहा है कि झारखंड के प्रवासी मजदूरों को देश के विभिन्न राज्यों में बंधक बनाकर रखा गया है। तमिलनाडु के ईरोड जिले में जय जय मिल्स में झारखंड के 140 महिलाओं को वापस आने से रोका गया है। अहमदाबाद और सूरत में भोजन को लेकर संघर्ष के कारण श्रमिकों को जेल में डाल दिया गया है। इन सभी मामलों को लेकर वह गृह मंत्री से बात करने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन शायद उनकी व्यस्तता के कारण समय नहीं मिल पा रहा है। खबर है, देश की पहली महिला आदिवासी कुलपति बनी सोना झरिया मिंज। जी हाँ, खबर आ रही है, सोना झरिया मिंज भारत की पहली आदिवासी आदिवासी कुलपति बनी है। जी हाँ, आदिवासी महिला कुलपति बनी है। झारखंड की राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने सोना झरिया मिंज को गुरुवार को सिद्धो कान्हो कुल विश्वविद्यालय के कुलपति नियुक्त किया। राज्यपाल ने तीन विश्वविद्यालय के कुलपतियों की नियुक्ति की, जिनमें विनोबा भावे विश्वविद्यालय के कुलपति मुकुल नारायण देव और नीलांबर पीताम्बर विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर रामलखन सिंह बनाए गए। सोना झरिया मिंज को कुलपति बनाए जाना ऐतिहासिक है। वे भारत की पहली आदिवासी कुलपति हैं। सोना झरिया मिंज JDU की छात्रा रही हैं और वर्तमान में वे वहीं पर school of computer and system science विभाग में प्रोफेसर हैं।
खबर है रेलवे का बड़ा बदलाव, तत्काल कोटा लागू, 120 दिन पहले आरक्षण की भी मिलेगी सुविधा। खबर आ रही है भारतीय रेलवे ने एक बड़ा घोषणा किया है। अब तक जून से चलने वाली रेलवे को लेकर रेल मंत्रालय ने बड़ा बदलाव करते हुए आरक्षण की पुरानी व्यवस्था फिर से लागू कर दी है। इसके अनुसार अब 30 दिन नहीं बल्कि पुराने पैटर्न पर 120 दिन पहले रेलवे आरक्षण सुविधा यात्रियों को मिल सकती है। इसके साथ ही तत्काल कोटे को भी रेलवे ने लागू कर दिया है। नई व्यवस्था 31 मई से लागू होगी। यह सुविधा 1 जून से चलने वाली 200 स्पेशल ट्रेनों के साथ पहले से चल रही देश भर की 30 स्पेशल राजधानी एक्सप्रेस ट्रेनों में भी लागू होगी। आपको बता दें कि रेलवे ने लॉकडाउन के बीच अभी देश के 15 बड़े शहरों के लिए नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से 30 जोड़ी स्पेशल ट्रेन चलाने का प्रबंध किया है। यह ट्रेनें प्रीमियम कैटेगरी की हैं। इनमें लॉकडाउन में बाहर फंसे हजारों यात्री रोज अपने गंतव्य को जा रहे हैं। दिल्ली से रांची, हावड़ा, भुवनेश्वर, अहमदाबाद, पटना आदि शहरों समेत ये ट्रेनें पंद्रह बड़े शहरों के लिए शुरू की गई हैं। खबर है, बढ़ाई जा सकती है शराब दुकानों के खुले रहने का समय, झारखंड में होगी इसकी तैयारी। दोस्तों, खबर आ रही है राज्य में शराब दुकानों के खुले रहने की सीमा बढ़ाने की तैयारी चल रही है। सरकार इकतीस मई के बाद दो घंटे और अधिक समय तक दुकान खोल सकती है। इसके लिए सुबह नौ बजे से रात नौ बजे तक दुकान खोलने की तैयारी है। उत्पाद विभाग इसके लिए विभिन्न शराब व्यवसायियों से राय भी ले रहा है। विभागीय मंत्री जगरनाथ महतो ने बताया कि सरकार को इस वित्तीय वर्ष में राजस्व को काफ़ी नुकसान हुआ है। आगे भी अभी बड़ी राहत मिलने की उम्मीद नहीं है। इस लॉकडाउन अवधि के बाद दुकानों की समय सीमा बढ़ाने को लेकर निर्णय लिया जा सकता है। अभी बिक्री की जो स्थिति है उसे देखकर लगता है कि समय सीमा बढ़ाना आवश्यक होगा। इससे दुकानों में शराब की बिक्री बढ़ेगी और राजस्व भी। उन्होंने बताया कि लॉकडाउन में राज्य को करीब 400 करोड़ रुपए के राजस्व का नुकसान हो चुका है, जिसकी अब भरपाई करना जरूरी है। इसी को देखते हुए लोगों को कोरोना सेस के रूप में अतिरिक्त शुल्क लिया जा रहा है और वैट भी बढ़ाई गई है। दो घंटे समय बढ़ने से बढ़ सकती है सत्तर फीसदी बिक्री। झारखंड शराब व्यवसायी संघ ने बताया कि शाम के सात बजे दुकान बंद हो जाने से शराब की सत्तर फीसदी बिक्री कम हो गई है। संघ ने बताया कि सरकार सिर्फ रात में दो घंटा समय बढ़ा दे और सुबह सात बजे की जगह नौ बजे से दुकानें खोलने की अनुमति दे तो सत्तर फीसदी ग्राहक बढ़ जाएंगे। खबर है पड़ोसी राज्यों तक टिड्डियों की पहुंच ने बढ़ाई झारखंड की चिंता। जी हां, खबर आ रही है पड़ोसी राज्यों में टिड्डियों के दल झारखंड में पहुंचने से पहले ही किसानों के कान खड़े हो गए हैं। जी हां, इसमें कृषि विभाग भी अलर्ट हो गया है। यह दल तबाही मचाने के बाद राजस्थान से निकलकर झारखंड के पड़ोसी राज्य मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश तक इसका असर पहुँच चुका है। अगर यह झारखंड में प्रवेश कर गया तो यह प्रति 14 से 15 किलोमीटर वर्ग फल के दायरे में पेड़ों पर लदे मौसमी फल, आम, लीची के साथ खेतों में लगे जेठुआ, फैसल, बैगन, करेला, झींगी, परवल, तोरई, तरबूज, अरबी, लौकी, टमाटर, खीरा आदि की तैयार फसलों को बर्बाद कर तबाही मचा सकता है। गांव के तैयार फसलों को चट कर तबाही मचा सकता है। गांव के अलावा रिहायशी इलाके भी इनके चपेट में आ सकते हैं। जिले के 18 लाख आबादी के लिए खाद्य संकट उत्पन्न हो सकता है, क्योंकि टिड्डियों का एक दल पैंतीस हजार लोगों को पर्याप्त खाद्य सामग्री एक दिन में समाप्त कर सक, कर सकता है। एक छोटा टिड्डी दल भी पच्चीस हजार लोगों के पेट भरने का अनाज एक दिन में गटक कर जाता है। हालांकि कृषि विभाग के अनुसार अभी तक टिड्डियों के दल के हजारीबाग में बड़ा मामला, जी हाँ, बड़ा हमला करने का इतिहास नहीं रहा है, लेकिन जो सूचनाएं मिल रही है उसी हिसाब से 14 से 15 किलोमीटर प्रति वर्ग किलोमीटर के दायरे में 8 से 10 टिड्डियों का दल इधर रुक कर भारी तबाही मचा सकता है। खबर झारखंड के cm hemant soren ने कहा, मुंबई के बाद अब लेह से 60 श्रमिक शुक्रवार को विमान से घर लौटेंगे। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा कि कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए लगाए गए लॉकडाउन की वजह से लेह में फंसे राज्य के 60 श्रमिक शुक्रवार से झारखंड लौट रहे हैं। सोरेन ने शुक्रवार को ट्वीट किया, हम अपने प्रवासी श्रमिकों की सुरक्षित घर वापसी के लिए वचनबद्ध हैं और इसी क्रम में लेह में फंसे 60 श्रमिकों को वापस लाने की व्यवस्था सरकार ने कर ली है, जो आज राज्य में विभिन्न विमानों से लौटना प्रारंभ कर देंगे। सोरेन ने कहा, इस कार्य में सहयोग के लिए लद्दाख प्रशासन, स्पाइस जेट, इंडिगो और सीमा सड़क संगठन की पूरी टीम को धन्यवाद। गौरतलब है कि मुख्यमंत्री ने 21 मई को केंद्रीय गृह मंत्री को पत्र लिखकर लेह में फंसे राज्य के श्रमिकों को विमान से वापस लाने की अनुमति मांगी थी। खबर चीन बोला, मामले को सुलझाने के लिए तीसरे पक्ष की जरूरत नहीं। भारत व चीन के मौजूदा सीमा तनाव को लेकर भारत के बाद अब चीन ने अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के मध्यस्थता की पेशकश को ठुकरा दिया है। चीन ने कहा है कि मामले को सुलझाने के लिए तीसरे पक्ष की जरूरत नहीं है। अमेरिकी राष्ट्रपति की पेशकश पर पहली बार प्रतिक्रिया देते हुए चीनी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता झाओ लिजियन ने कहा, दोनों देश वर्तमान सैन्य गतिरोध को हल करने के लिए किसी तीसरे पक्ष से हस्तक्षेप नहीं चाहते। चीन और भारत के बीच सीमा से संबंधित तंत्र और संचार चैनल है। झाओ लिजियन ने ट्रंप के द्वारा की गई मध्यस्थता की पेशकश पर कहा, हम बातचीत और परामर्श के माध्यम से हमारे बीच के मुद्दे को ठीक से सुलझाने में सक्षम हैं।
खबर 24 घंटे के बाद पूरे भारत से हीट वेव खत्म हो जाएगी, मौसम विभाग ने कहा। खबर आ रही है, उत्तर भारत में भीषण गर्मी से परेशान चल रहे लोगों को गुरुवार को हुई बारिश से कुछ राहत मिली है। वहीं भारतीय मौसम विभाग के उप महानिदेशक आनंद शर्मा ने बताया कि अभी दिल्ली एनसीआर और उत्तर पश्चिम भारत के कुछ हिस्सों में वर्षा की संभावना बनी हुई है। 40-50 किलोमीटर की रफ्तारें रफ्तार से हवाएं भी चल सकती हैं। मौसम विभाग के अनुसार अगले चार दिनों तक तापमान 40 डिग्री के नीचे रहने वाला है और 24 घंटों के बाद पूरे भारत से हीट वेव खत्म हो जाएगी। वहीं मालदीव कामोरिन कोमोरिन क्षेत्र के कुछ हिस्सों, दक्षिण बंगाल की खाड़ी के कुछ और हिस्सों, अंडमान सागर और अंडमान के शेष हिस्सों में अगले 48 घंटे के दौरान दक्षिण पश्चिम मानसून के आगे बढ़ने के लिए परिस्थितियां अनुकूल होती जा रही हैं। 31 मई के आसपास दक्षिण पूर्व और आसपास के पूर्वी अरब सागर से सटे इलाके में कम दबाव बनने के अनुमान से 1 जून दो पास केरल में दक्षिण पश्चिम मानसून की शुरुआत के लिए परिस्थितियां अनुकूल होने की आसार हैं। खबर है, लॉकडाउन फाइव में मिल सकती है ज़्यादा छूट, जाने किस पर बैन और किसे खोलना चाहते हैं राज्य। खबर आ रही है, कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए लागू लॉकडाउन का चौथा चरण 31 मई को समाप्त हो रहा है। इसके बाद ज़्यादातर राज्य सरकारें सिर्फ कंटेनमेंट जोन में ही प्रतिबंध लगाना चाहती हैं। अगर केंद्र सरकार अनुमति देती है तो फिर राज्य सरकारें पहले के मुकाबले ज़्यादा बाजार खोलने, एक राज्य से दूसरे राज्य तक परिवहन सुविधा को और सुगम बनाने, सोशल डिस्टेंसिंग के साथ धार्मिक जगहों को खोलने जैसे फैसले लेने पर विचार कर सकती है। वहीं राज्य महीने भर के भीतर स्कूलों को फिर से चालू कर सकती है। लॉकडाउन के चौथे चरण में केंद्र ने राज्यों को मामलों की गंभीरता के आधार पर जोन का सीमांकन करने का अधिकार दिया है और व्यापक दिशा निर्देशों के साथ राज्यों को अनुमति दी है कि वे एक सीमा तक अपने नियमों को लागू करें। कई राज्यों ने अपने यहाँ निजी परिवहन को फिर से शुरू करने की अनुमति दी है। वहीं कईयों ने दुकानें, मॉल और शॉपिंग कॉम्प्लेक्स को छोड़कर और औद्योगिक गतिविधियों को फिर से शुरू किया है। वहीं इस बीच केंद्र ने घरेलू उड़ानों के संचालन को भी फिर से शुरू किया है, लेकिन अब पूरा फोकस अगले चरण के लॉकडाउन पर हो गया है।